महिंद्रा ने इश्टार्प्यों के фेस्ट्रिप्ट वर्जन को लॉंच करने की तैयारी पूरी कर ली है इस अधर में कम्पनी ने एक टीजर वीडियो जारी किया है जिसको देखने पर अनेक बातों का खुलासा हमारे सामने हो जाता है टीजर में महिंद्रा ने इश्कॉर्प्यों को D-Segment की SUV बताया है जिसमें दो इंजिन ओप्सन मिलेंगे पहला 2.0 लिटर का टर्बो पेट्रोल होगा और साथ इसाथ 2.2 लिटर का पेट्रोल इंजिन भी इसमें होगा जो लगबग उतनी ही पावर जनेरेट करेगा जो थार का इंजिन जनेरेट करता है यानि थार वाला इंजिन ही इसमें यूज होगा इसके साथ ही नई इश्कॉर्प्यों में महिंद्रा का नया लोगो है वो भी दियावा होगा जो XUE 7OO में है कंपनी ने नई इश्कॉर्प्यों में दावा किया है कि ये गाड़ी सबी जो SUV गाड़ियां है कारे है उनकी बाफ बोले तो डेड़ी होने वाली है और सेफटी के मामले में भी नई इश्कॉर्प्यों में काफी ज़्यादा काम किया गया है जिसमें आपको 6 airbag मिलेंगे reverse parking camera tire pressure monitor cruise control जैसे सांधार features इसमें आपको मिलने वाले है साथ ही नई इश्कॉर्प्यों वर्तमान में विक्री इश्कॉर्प्यों जो size है उसमें भी काफी बड़ी होने वाली है टीजर को देखें तो इश्कॉर्प्यों के front में vertical slate grill मिलेगी जैसी की active 7W में मिलती है वहीं side से देखें तो नई इश्कॉर्प्यों में भी pull type door handles मिलेंगे नई इश्कॉर्प्यों में इश्कॉर्प्यों का मुकाबला भारतिय कार बाजार में टाटा की connection या माफ करें टाटा की harrier से सीधा सीधा होने वाला है नई इश्कॉर्प्यों की launching अगले महीने यानि जून 2022 में होने की संभावना है आपको बता दें कि महिंद्रा ने इश्कॉर्प्यों को पहली बार 2002 में भारती बाजार में लांच किया था यानि अब लगबग 20 वर्स इश्कॉर्प्यों को हो चुके है सांदार श्रानिम यात्रा रही है इश्कॉर्प्यों की लोगों को खूप पसंद आई है और अब ये जो नई इश्कॉर्प्यों आने वाली है साइज में बड़ी होगी, फीचेस में सांदार होगी, सेप्टी की मामले में 21 होगी और कुल मिला के ये भी लोगों को खूप पसंद आने वाली है नई इश्कॉर्प्यों को बारे में जो भी छोटी शेच छोटी खबर होगी वो हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते रहेंगे लियाज इस चैनल को सबस्क्राइब वहुशी करें आप सब के उत्म शाष्टी की कामना करता हूँ नमस्कार धन्यवाद